नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और आज एक नए विषय को लेकर हम लोग प्रस्तुत हुए हैं। वो विषय है पितरों के बारे में। पितरों के बारे में बहुत लोगों में संशय होता है कि पितृ आए कहाँ से, कैसे हुए, या क्या इनका वर्णन है, पितृ कौन है, ये सब चीजों का बारे में बहुत लोगों में संशय रहता है। तो इसके बारे में बड़ा अच्छा उत्तर, बड़ा संक्षेप में उत्तर दिया हुआ है हरिवंश पुराण में। उसमें कहा गया है कि ब्रह्मा जी ने कि देवता लोग मेरी पूजा करेंगे, इस विचार से ब्रह्मा जी ने देवताओं की रचना की। ब्रह्मा जी ने देवताओं की रचना की कि देवता लोग मेरी पूजा करेंगे, लेकिन देवता लोग जो थे वो अपनी इंद्रिय तृप्ति के चक्कर में पड़ गए, उन्होंने ब्रह्मा जी की पूजा नहीं की। तो इस पर क्रोधित होकर ब्रह्मा जी ने उन्हें शाप दे दिया और उनकी चेतना नष्ट हो गई। तो देवताओं की जो चेतना थी वो नष्ट हो गई और उनका अनुसरण अनुसरण करने वाला संसार में कोई बाकी नहीं बचा। अब देवताओं को बहुत परेशानी हुई कि ये तो बड़ा मामला खराब हो गया। तो वो सारे दोबारा से ब्रह्मा जी के चरणों में जा गिरे और ब्रह्मा जी से बोले, क्षमा याचना की और उनसे बोले, जी हमारा उद्धार कीजिए, हमारी हमें प्रायश्चित करने का मौका दीजिए। तो ब्रह्मा जी ने उनसे कहा, क्योंकि तुमने व्यभिचार कर ये सब चीजें का अपमान किया है, तो तुम अपने पुत्रों से पूछो कि किसका क्या प्रायश्चित है। तो सारे देवता इकट्ठे होकर अपने पुत्रों के पास गए और पुत्रों से जाके पूछा कि इसका क्या प्रायश्चित है। तो धर्म ज्ञान में निपुण पुरुषों का कहना है, पुत्रों ने कहा कि वाणी, मन और कर्म से तथा नेत्रों से भी सदा प्रायश्चित होता है। अतः देवताओं, पुत्र कह रहे हैं अपने देवताओं को कह रहे हैं, अपने पिताओं को कह रहे हैं, अतः देवताओं प्रायश्चित के तत्व को जानकर सचेत हो जाओ। फिर पुत्रों ने उनसे कहा कि पुत्रों अब तुम जाओ। तो ये बात सुन के उनको अपना थोड़ा अपमान लगा कि देवताओं ने सोचा कि हमारे पुत्रों ने हमको पुत्र कह दिया। तो फिर वो दोबारा से ब्रह्मा जी के पास पहुंच गए अपना संशय दूर करने के लिए। तो ब्रह्मा जी से उन्होंने कहा कि साहब उन्होंने हमें अपना पुत्र कहा है। तो ब्रह्मा जी ने कहा कि इसमें कोई अनुचित नहीं है, तुम तो उनके शरीर की रचना करने वाले देवता जरूर होंगे, लेकिन वे तुम्हें ज्ञान प्रदान करने वाले तुम्हारे पितृ होंगे, इसमें तनक भी संदेह नहीं। तो देवताओं और पितरों, तुम दोनों आपस में एक दूसरे के पितृ हो, इस बात को तुम भली भांति जान लो। तो वो फिर खुश होके और परस्पर प्रसन्न होके देवता सारे अपने पुत्रों के पास आए और उनसे बोले, तुम हमारे पितृ हो क्योंकि तुमसे हमें ज्ञान प्राप्त हुआ है, तुम्हें क्या वर दिया जाए? तुमने जो बात कही है वह ठीक है, इसमें कुछ भी अनुचित नहीं है, परंतु तुमने जो हमें पुत्र का कहकर समझो संबोधित किया है, इस कारण तुम हमारे पितृ हो जाओगे, इसमें कोई संदेह नहीं। और प्राणों प्राणी द्वारा श्राद्धों द्वारा पितरों का पूजन किए बिना ही जो कुछ क्रियाएं करेगा, उन क्रियाओं का फल राक्षस, दानव और सर्पों को प्राप्त होगा। तो पितरों का इस तरीके से उत्पत्ति हुई और इस तरीके से पितृ हुए। और दिव्य पितृ हो, तुम्हारे द्वारा श्राद्धों से परिपुष्ट किए गए लौकिक पितृ स्वयं तृप्त होकर अपने देवता सोम की वृद्धि करेंगे। तो ये हरिवंश पुराण में दिया है, आप पढ़ सकते हैं हरिवंश पुराण में पेज 76 पे और पेज 77 पे, वहां पर आप इसको देख सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।